हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC, team chemistry. अपन मिड सेशन का पहले JEE Main का पेपर सॉल्व करते हैं। इनऑर्गेनिक का पार्ट मैं डिस्कस करने वाला हूं, बाकी फिजिकल का पार्ट आपके साथ पवन मिश्रा जी डिस्कस करने वाले हैं। Correct sequence of CO bond order in given compounds. CO का बॉन्ड ऑर्डर बताना है, तो सबसे ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर तो आपका कहां हो जाएगा, यहां पर। क्लियर। इसने अपना जो एक्स्ट्रा जो लोन पेयर था इसको डोनेट कर दिया, तो यहाँ पे कॉन्ट्रेक्शन और हो जाएगा, तो थोड़ा यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर बढ़ जाएगा आपका। तो आर का तो सबसे ज्यादा हो गया, फिर यहाँ पर कोई बैक बॉन्डिंग ना है तो ये आ जाएगा, फिर मतलब कि आर हो गया, उसके बाद में क्यू हो गया। अब इन दोनों में सिनर्जिक इफेक्ट लग गया, और एनायनिक कॉम्प्लेक्स के पास सिनर्जिक इफेक्ट ज्यादा होता है तो उसका सीओ बॉन्ड लेंथ बढ़ जाता है और बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाता है। तो सबसे लास्ट में ये रहेगा पी, और फिर आपका कौन सा आ जाएगा एस। तो कौन सा आंसर है, S P Q R, fourth answer आ जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, ये भी काफी अच्छा है, आपको यहाँ पे देखना है कि कौन सा ई एन रूल को फॉलो करता है। पहली बात तो ये ई एम, ई ए एम रखा गया, आप इसको कर लीजिएगा ई ए एन रूल, एक मिनट, ये ई ए एन। अब यहाँ पे देखिए, इसकी बात करें, पैलेडियम 46 पे आता है, यहां पे इसके पास कितना है, दो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेज में दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, 46 माइनस टू। ई एन में क्या होता है, जेड माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट, तो 46 माइनस टू, तो ये आ गया 44 प्लस टू इंटू कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे, चार, फोर टू या एट। इसका मतलब 44, 44 के अंदर अगर एट ऐड भी करेंगे तो 52, मतलब कि ये ई एन को फॉलो नहीं करेगा, तो ये not follow. ऐसे ही ये 28 पे आता है, 28 प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो 26, 26 साथ में कोऑर्डिनेट बॉन्ड कितने बन गए, चार, फोर टू या एट, तो ये 34 आ जाएगा। और 34 आने का मतलब है ये भी फॉलो नहीं करेगा, ये भी आपका फॉलो नहीं करेगा, not follow. इसके पास आ जाए, आयरन आपका यहाँ पे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेज में, तो 26 माइनस टू प्लस टू इंटू सिक्स, तो 24 और 12 कितने हो गए आपके, 36, तो ये आपका फॉलो कर जाएगा। इस कॉम्प्लेक्स को आप थोड़ा ठीक कर लेना, ये है C R C O three N O two, complex ठीक कर लेना ये। तो क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, तो एटॉमिक नंबर तो हो गया 24, और कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो ये बना देगा, तो ये आ जाएगा कितना, टू इंटू थ्री, ठीक है, तो कितना हो गया 30। और ये आपका जब भी न्यूट्रल होता है थ्री इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाता है, तो थ्री इलेक्ट्रॉन बॉन्ड और ऐसे कितने हैं दो, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थर्टी सिक्स। इसका मतलब ये भी आपका फॉलो कर जाएगा। तो आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले।
IUPAC name not correct, आपको मैच करना है। तो यहाँ पे देखिए ये प्लस टू में है तो ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं, यहाँ जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट लिख दी। फर्स्ट वाला ही आपका क्या हो गया, फॉल्स हो गया। Next, hybridization which complex is correctly match. Hybridization कहां पर करेक्ट मैच है वो देखना है। तो सबसे पहले तो इसकी बात करें तो ये आपका क्या आ जाएगा, डी एट है, three D eight, nickel plus two में ना three D eight, three D eight में हमेशा चाहे वीक फील्ड आए चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड आए, S P three D two hybridization होगा। <coughs> सॉरी, तो ये तो करेक्ट मैच होगा नहीं। यहाँ पे देखा जाए ये डी थ्री, डी थ्री ना होके पहली बात तो डी टू होगा, और ये यहाँ पे एज ए स्ट्रॉन्ग फील्ड काम करेगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। ऑक्सिलेटो एच टू और हाइड्रोक्साइड कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड काम में आते हैं, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन आपका D two S P three आ जाना है, तो ये भी आपका ना होगा। यहाँ पे देखें तो ये आपका कौन सी सीरीज का आ गया, फोर डी, फोर डी सीरीज में वीक फील्ड भी स्ट्रॉन्ग की तरह रिएक्ट करते हैं, तो यहां पर आपका D S P two hybridization आ जाएगा। कोऑर्डिनेशन नंबर फोर आ रही है, एक डी अंदर से खाली चाहिए तो पेयरिंग करके ये खाली करवा देता है, तो आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट, what, यहाँ पे देखो सिंपल सी चीज कह रहा है कि ऑक्टाहेड्रल एनर्जी है वो पेयरिंग से कम है, इसका मतलब पेयरिंग नहीं होगी। तो डी फोर को कैसे फिल करोगे आप, टी टू जी थ्री और ई जी वन। ऑक्टाहेड्रल में तो ऐसे ही चलेगा ना, ऑक्टाहेड्रल में टी टू जी पहले भरा जाता है, ई जी बाद में। नेक्स्ट, तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, एक मिनट, आपका आंसर इसमें आ जाएगा कौन सा, थर्ड। क्लियर। नेक्स्ट, इस सवाल की बात करते हैं थोड़ा। Select incorrect statement about complex, ठीक है, यह आपका कॉम्प्लेक्स है, तो आप इसको देख लीजिएगा ये किस टाइप का है, एनओ टू एम्बिडेंटेड है तो लिंकेज तो देगा ही देगा, तो ये आपका लिंकेज आइसोमेरिज्म शो कर रहा है और आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है यहाँ, ठीक है। It's your coordination isomerism, तो बिल्कुल ये और ये आपस में कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म देंगे, दो कोऑर्डिनेशन इस पर है, लिगेंड एक्सचेंज हो सकते हैं। It's your optical active नहीं, इसमें आपका एस पी थ्री है, एस पी थ्री में जब चारों लिगेंड अलग होंगे तो ही ऑप्टिकल एक्टिव होगा, और इसका हाइब्रिडाइजेशन आपका एस पी थ्री डी टू है, डी टू एस पी थ्री है, और ये भी ऑप्टिकली आपका कैसा हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा, ये भी आपका ओ आई नहीं देता। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट, Which of the following compound show optical isomerism, कौन सा है जो ऑप्टिकल, हमेशा ध्यान रखो बाइडेंटेड आते ही ऑप्टिकल दे देगा, लेकिन बस उसमें सिस और ट्रांस का थोड़ा ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पे बात करें, यहाँ पे बाइडेंटेड है नहीं, M A three B three है, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा ये। यहाँ पे बात करें तो M A four B two आपको पता है ये भी ओ आई नहीं देता, ये आ गया बाइडेंटिकल है, बाइडेंटेड लिगेंड है, तो ये आपका इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं होता है। सेंटर में तो आपका कोबाल्ट प्लस थ्री आ ही गया और ये आपका ई एन, तो इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आपकी क्या है, अब्सेंट है, पी ओ एस अब्सेंट, इसलिए ये ओ आई दे देगा। Next, the ion that can not be precipitate by H two S H C L, H two S और एच सी एल के साथ प्रिसिपिटेट कौन देने वाला है, कौन नहीं देगा, सॉरी कौन प्रिसिपिटेट नहीं देगा, तो आप याद रखिए सेकंड ग्रुप वाले हैं वो दे देंगे, तो ये तो आपके सेकंड ग्रुप में आते हैं, ये तो दे देंगे, ये वाला नहीं देगा, आपका आंसर हो जाएगा fourth. Next, which ion show etching test of glass, glass का इचिंग टेस्ट कौन दे सकता है, फ्लोराइड आयन। क्यों, ग्लास इसमें डिजोल्व हो जाता है। जैसे आपके पास N A two S I O three ये ग्लास आ गया, आप इसमें फ्लोराइड आयन मिलाओ तो एन ए एफ बन जाएगा और S I F six minus two water soluble complex बन जाएगा। क्लियर, तो आपका आंसर हो जाएगा first. Next, Prussian blue is formed by, तो ये पोटेशियम फेरोसाइनाइड देता है जब फेरिक आयन उसके साथ आ जाता है, तो ये रहा फेरिक सल्फेट, जब इसके साथ रिएक्शन करेगा तो आपका बना लेगा फेरी फेरोसाइनाइड, जो कि आपका पर्शियन ब्लू कलर का होता है। एक ट्रांस ब्लू ब्लू होता है जिसके अंदर ये एफ ई थ्री फेरोफेरिसाइनाइड होता है, ये ट्रांस ब्लू ब्लू कलर होता है। तो आपका यहाँ आंसर कौन सा आ जाएगा, second. Next, find out the total number of electrons of cobalt plus two ion which are present in non axial. D orbitals में इलेक्ट्रॉन देखने हैं। D M G strong field ligand है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होने का मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन डी एस पी टू होगा। डी एस पी टू की स्प्लिटिंग देखें, डी एस पी टू की अगर स्प्लिटिंग की बात करूं, ये डी है आपका, ये आपका टूट जाता है किसमें, ये तो चला गया टी टू जी में और ये आपका ई जी में, फिर ये भी आपका आगे, तो ये तो आ गया D X square Y square, ये आ गया आपका डी जेड स्क्वायर, ये D X Y, sorry D Y Z और ये डी जेड एक्स, ये डी वाई जेड है, ये लो इधर लिख देता हूँ, ये डी वाई जेड है ये, और ये वाला आपका यहाँ जाएगा। क्लियर? इसका मतलब यहाँ जाने का मतलब है ये लो, ये यहाँ जाएगा, ये आपका डी एक्स वाई, तो नॉन एक्सियल ये है और ये है। अब कितने इलेक्ट्रॉन भरने हैं, कोबाल्ट प्लस टू में है, तो कोबाल्ट प्लस टू में होने का मतलब है आपका three D seven, seven electron fill करो इसमें, one two three four five six seven. तो ये है एक तो नॉन एक्सियल, एक ये है नॉन एक्सियल, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, फाइव इलेक्ट्रॉन। शायद इसमें आंसर फोर दे दिया, वो कोबाल्ट प्लस थ्री होगा आपका। यहाँ कोबाल्ट प्लस थ्री करोगे तो यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, तो ये इलेक्ट्रॉन हट जाएगा, और अगर कोबाल्ट प्लस टू रख रहे हो तो ये भी रहेगा, तो फाइव आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको पैरामैग्नेटिक स्पीसीज फाइंड करनी है कितनी है। तो जब भी पॉलीएटॉमिक स्पीसीज होती है तो सम ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर ओड आता है तो वो पैरामैग्नेटिक है, इवन आता है तो डायमैग्नेटिक है। तो यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन सम आएगा सिक्स, और यहाँ पे सेवन और सेवन फोर्टीन और सिक्स ट्वेंटी, यहाँ पे ओड आने वाला है, तो एक तो ये पैरामैग्नेटिक हो गई, एक यहाँ पे ओड आएगा पैरामैग्नेटिक हो गई। ये आपका कॉम्प्लेक्स है कोबाल्ट प्लस थ्री का, तो यहाँ ये स्ट्रॉन्ग फील्ड का काम करेगा तो अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो आएगा, क्योंकि ये थ्री डी सिक्स है, स्ट्रॉन्ग फील्ड का काम करेगा तो अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो, क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन क्या आ जाएगा D two S P three. Chromium है प्लस थ्री में है तो थ्री डी थ्री हाइब्रिडाइजेशन भले ही D two S P three आ जाए, अंदर खाली है दो, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ तीन रहेंगे, तो ये पैरामैग्नेटिक हो गया एक। इसके अलावा ये डी एट है, थ्री डी एट और वीक फील्ड लिगेंड है, तो ये पैरामैग्नेटिक हो जाएगा, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड की तरह काम करेगा डी एस पी टू, इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाएंगे, और इसके पास भी निकल प्लस फोर के साथ ये स्ट्रॉन्ग फील्ड ही बन जाता है, hybridisation D two S P three रहेगा और अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो रहेंगे। तो पैरामैग्नेटिक स्पीसीज one two three four, four species यहाँ पे पैरामैग्नेटिक है। कंसिडर फॉलोइंग ट्रांसफॉर्मेशन, तो यहाँ पे सिंपल सी ले लो, ये पिंक कलर का कॉम्प्लेक्स है तो यहाँ पे x की वैल्यू तो आएगी सिक्स, ये सिक्स बनेगा, ठीक है। एक्सेस एस सी एल बना दो तो ये आपका फोर आएगा, और ये प्लस टू में रखना है तो यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा। तो सिंपल सा है, आपको x plus Y तो सिक्स प्लस फोर, एन की वैल्यू टू है तो कितना आ जाएगा आंसर, फाइव आ जाएगा। क्लियर? तो ये JEE MAIN का था। अभी अपन बात करने वाले हैं JEE एडवांस की।
यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, insulin is dissolve in a suitable solvent और उसका ऑस्मोटिक प्रेशर पाई गिवन है, सॉल्यूशन का वेरिएशन ऑफ कंसंट्रेशन हमारे पास जो दे रखा है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जो कंसंट्रेशन हमारे पास है वो गिवन है किसमें बेटा, केजी पर मीटर क्यूब के टर्म्स में। उसको मेजर करते हैं और एक हमें स्लोप डिजाइन करते हैं हम लोग किसके लिए, between the pi and C, जहां पर सी को माना है हम लोगों ने केजी पर, पर मीटर क्यूब कंसंट्रेशन के साथ में, और हमें यहाँ पर मॉलिक्यूलर मास को कैलकुलेट करना है। Got it? Okay. Insulin हम लोग कह सकते हैं कि एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है और नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए I factor की वैल्यूएशन क्या होगी, वन। अब अगर हम लोग चाहें तो यहां पर हम लोग कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। अपने पास पता है कि पाई इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, CRT. Pi is equal to CRT, और जहां पर जो सी होता है वो हमारे पास होती है मोलैरिटी, मतलब कंसंट्रेशन किसमें भाई, mole per litre. Okay, mole per litre के टर्म्स में आती है। अब अगर हमें यहां पर ग्राफ बनाना है कौन किसके टर्म्स में, केजी पर मीटर क्यूब के टर्म्स में, तो अपन क्या करेंगे यहां पर कि पाई इज इक्वल टू लिख सकते हैं बेटा क्या, small c into R T divided by capital M, क्योंकि अगर हम लोग केजी पर मीटर कंसंट्रेशन को मोलर मास से डिवाइड कर दें तो it will be become mole per litre concentration. Okay, now अब एक ग्राफ को ड्रॉ किया हम लोगों ने किसके बीच में, pi versus concentration C in KG per metre cube, ठीक है। ओके, जब हम लोग यहां पर ग्राफ को ड्रॉ कर रहे हैं तो हमारे पास गिवन है कि इसका स्लोप मेंशन है हमारे पास। स्लोप कितना गिवन है हमारे पास, स्लोप मेंशन है ये हमारे पास, स्लोप गिवन है 8.134 into ten power minus three. Okay, now अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे इसको तो ये आ जाएगा pi is equal to C, अंदर आ जाएगा आर टी बाई एम, और आर टी बाई एम जो होगा that is the slope of the curve. ये हमारा क्या होगा, कर्व का क्या होगा बेटा, स्लोप होगा। अब हम लोग यहां पर लिख सकते हैं स्लोप, स्लोप बराबर अपने पास कितना आ गया, आर टी बाई क्या बेटा, capital M. We want to calculate, हमें क्या कैलकुलेट करना है, एम को कैलकुलेट करना है। तो यहां पर आ जाएगा एम बराबर आर टी अपॉन क्या बेटा, स्लोप, आर टी अपॉन क्या बेटा, स्लोप ले लेंगे। और यहां पे लिख सकते हैं आर टी कितना हो गया, आर हमारे पास हो गया कितना बेटा, 8.314, ठीक है। और टेम्परेचर कितना गिवन है यहाँ पर, 20 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है हमारे पास। तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर मतलब 273 plus 23 that is equal to 293 divided by हमारे पास क्या गिवन है, स्लोप, स्लोप की वैल्यूएशन है 8.134, 134 into ten power minus three. और बाय the calculation, इस कैलकुलेशन को सॉल्व करने के बाद हमारे पास थर्ड आंसर आ जाएगा I think so 293, 293 into ten power three. Okay, ये ऊपर चला जाएगा, 293 इंटू टेन पावर क्या हो जाएगा बेटा, 3 के टर्म्स में वैल्यूएशन हमारे पास आ जाएगी अप्रोक्सीमेट करने पर। ठीक है, तो आंसर इसका हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> aqueous solution of solute AB has boiling point of 101.08 degree centigrade और यहां पर डिसोसिएशन इसका दे रखा है 100% डिसोसिएशन है। विलेय एबी के जलीय विलयन का क्वथनांक 101.08 डिग्री सेंटीग्रेड है और एबी को हम लोगों ने 100% आयनिक माना है। इसी तरह से यहां पर फ्रीज हुआ है जब, तो इसका फ्रीजिंग पॉइंट दे रखा है माइनस का 1.8 degree centigrade. Hence AB K F upon K B की वैल्यूएशन हमारे पास गिवन है और हमें यहां पर इनमें से कौन सा सही है इसके बारे में बात करनी है। पहला है is 100% ionic at the freezing point, मतलब विलयन के हिमांक बिंदु पर 100% आयनित होता है। दूसरा है behave like a non electrolyte at the freezing point, मतलब विलयन के हिमांक बिंदु पर अनपघट्य की तरह व्यवहार करता है। तीसरा है फॉर्म द डाइमर, मतलब द्विलक बना रहा है। और चौथा हमारे पास ऑप्शन दे रखा है नन ऑफ these. इनमें से हमें सही ऑप्शन को कैलकुलेट करना है। ऑब्वियस सी बात है सभी के सभी ऑप्शन इस बात पे इंडिकेट करना है कि हमें फ्रीजिंग पॉइंट पर इसके नेचर को देखना है और वांट हॉफ फैक्टर को कैलकुलेट करना है। अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट पर बात करूं तो बॉइलिंग पॉइंट पर इसका जो वांट हॉफ फैक्टर होगा ये हो गया आईबी, और आईबी is equal to हो जाएगा 1 प्लस अल्फा, क्योंकि हमारे पास क्या है बेटा, एबी डिसोसिएट होगा और प्रोड्यूस करेगा A positive plus B negative. Okay, इसके लिए हम लोग 1 माइनस अल्फा लिखेंगे, ये अल्फा और ये अल्फा, तो ये आ जाएगा 1 प्लस अल्फा। ये total number of moles after dissociation हो जाएंगे, मतलब वियोजन के उपरांत कुल मोलों की संख्या। और अगर यहां पर हम लोग इसका निकालना चाहते हैं आई, तो आई बराबर होगा वियोजन के उपरांत कुल मोलों की संख्या, मतलब after dissociation total number of moles upon initial mole. और यहां पर इनिशियल मोल कितना था 1, तो हमारे पास I is equal to आ जाएगा 1 plus alpha at the boiling point, मतलब क्वथनांक बिंदु पर। अब अगर हम लोग बात करते हैं फ्रीजिंग पॉइंट पर, तो फ्रीजिंग पॉइंट पर भी हम लोग बोलेंगे IF बराबर क्या होगा भाई, IF की वैल्यू को कैलकुलेट करना है यहां पर हमें, ठीक है। IF की वैल्यूएशन को फ्रीजिंग पॉइंट पर कैलकुलेट करना है, तो फ्रीजिंग पॉइंट पर IF जो होगा, मतलब want Hooff factor freezing point पर, वो भी किसके बराबर हो जाएगा 1 प्लस अल्फा। ओके, अगर हम लोग इसकी बॉइलिंग पॉइंट की जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट मतलब क्वथनांक उन्नयन की इक्वेशन लिखे तो आएगा डेल टीबी बराबर I B into K B into molality, ठीक है। और अगर हम लोग बॉइलिंग पॉइंट या फ्रीजिंग पॉइंट अवनमन मतलब कि डिप्रेशन के बारे में बात करें तो आएगा डेल टी एफ बराबर I F into K F into क्या बेटा एम। क्लियर है। अब यहां पर दोनों इक्वेशंस को अगर हम लोग डिवाइड कर दें, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई, ये इक्वेशन नंबर क्या हो गई सेकंड। दोनों इक्वेशन को अगर आपस में डिवाइड किया जाए तो हमारे पास आ जाएगा del T B upon del T F बराबर I B upon I F और इधर आ जाएगा के बी अपॉन क्या भाई के एफ। क्लियर है। अब डेल टीबी के बारे में बात करें तो हमारे पास यहां पर दे रखा था कि इसका बॉइलिंग पॉइंट इतना है, ये इस सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट है, मतलब इसका अगर हम लोग डेल टीबी निकालेंगे तो डेल टीबी कितना हो जाएगा भाई, हंड्रेड से माइनस कर दोगे इसमें one zero one point zero eight minus hundred, क्योंकि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और यहां से हमारे पास वैल्यूएशन कितनी आ जाएगी बेटा वन पॉइंट जीरो एट, ठीक है। अगर मैं डेल एफ के बारे में बात करूं तो डेल एफ को क्या लिख सकता हूं भाई, यहां पर डेल टी एफ बराबर, डेल टी एफ बराबर आ जाएगा जीरो, जीरो फ्रीजिंग पॉइंट होता है डिग्री सेंटीग्रेड में वाटर का, माइनस अंदर आ जाएगा minus one point eight zero degree centigrade. Clear है। तो ओवरऑल वैल्यूएशन यहां से कितनी मिल जाएगी हमारे पास वन पॉइंट एट जीरो। क्लियर है। तो ये वैल्यूएशन हमें किसकी मिल गई, डेल टीबी की। ये वैल्यूएशन किसकी मिल गई, डेल टी एफ की। आई की वैल्यूएशन, I F की वैल्यूएशन हमारे पास निकालनी है और आईबी की वैल्यूएशन ऑलरेडी हमने हंड्रेड परसेंट आयनाइजेशन के बारे साथ बात की, तो आईबी मतलब बॉइलिंग पॉइंट पर वांट हॉफ फैक्टर किसके बराबर हो जाएगा one plus alpha, because alpha बराबर क्या है हंड्रेड परसेंट, तो अपन लिख सकते हैं one plus one, one plus one, one plus one बराबर कितना आ गया टू। तो आईबी की वैल्यूएशन टू हमारे पास दी है, के एफ अपॉन के बी हमारे पास पॉइंट थ्री दे रखा है, मतलब इन सब वैल्यूज को पुट कर देते हैं तो डेल टी बी आ गया हमारे पास one point zero eight upon del T F हमारे पास हो गया one point eight zero is equal to I B is equal to two है और I F की वैल्यू हमें निकालनी है। के एफ अपॉन के बी हमारे पास कितना है पॉइंट थ्री, तो यहां से निकालोगे तो I F बराबर आ जाएगा one point zero eight, I F की वैल्यूएशन यहां से निकालेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना भाई two into zero point three into one point eight zero divided by 1.08, और इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर हमें पता चलेगा कि यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है कितनी बाई 1। और अगर आई की वैल्यूएशन 1 आ रही है तो किसी भी सब्सटेंस के लिए अगर वांट हॉफ फैक्टर की वैल्यू 1 है, मतलब वो सब्सटेंस एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, एक वैद्युत अनपघट्य की तरह व्यवहार कर रहा है, और उस बेसिस पर हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। अगला क्वेश्चन है व्हाट इज द नॉर्मल, अगला क्वेश्चन है what is the normal, what is the normal freezing point of the solution represented by the phase diagram. प्रवस्था आरेख के द्वारा विलयन के सामांक हिमांत बिंदु के बारे में को प्रदर्शित करता है कौन सा टेम्परेचर। देखो बेटा, ये हमारा प्योर सॉल्वेंट है और ये हमारा क्या है, प्योर सॉल्यूशन। किसी भी पदार्थ का जो हिमांक बिंदु होता है वह वह ताप है, मतलब किसी भी सब्सटेंस का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो वो टेम्परेचर है जहां पर उसका लिक्विड उसके सॉलिड के साथ किस पर आ जाता है, इक्विलिब्रियम पर। सॉल्वेंट के लिए अगर हम लोग बात करें तो ये पॉइंट आ रहा है जहां पर इक्विलिब्रियम सॉलिड और सॉल्वेंट का सॉलिड फेस के साथ में लिक्विड और सॉलिड के बीच में इक्विलिब्रियम कॉज कर रहा है, जबकि ये वाला पॉइंट आ रहा है किसके लिए, सॉल्यूशन के लिए, जहां पर सॉलिड के साथ में उसके लिक्विड का इक्विलिब्रियम लाइस बन रहा है। मतलब T one T one temperature जो है उसे हम लोग फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन कह सकते हैं। मतलब आंसर हमारा क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट। क्वेश्चन है सिलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, मतलब सही कथन को चुनिए। पहला ऑप्शन दे रखा है the fundamental cause of all colligative properties is higher entropy of the solution relative to the pure solvent, मतलब सभी अणुसंख्य गुणधर्म या अणुसंख्य गुणधर्म का आधारभूत कारक शुद्ध विलायक की सापेक्ष विलयन की उच्च एंट्रोपी का होना है। जब किसी भी हम लोग विलायक के अंदर विलेय को डालते हैं तो विलायक के अंदर विलेय को डालने पर सदैव आयनों की संख्या में अगर वृद्धि हो रही है तो एंट्रोपी बढ़ेगी। तो हम लोग यही बोलते हैं कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज का जनरेशन ही किस वजह से होता है, क्योंकि जो हमने विलेय के मोल डाले वो अणुओं के फॉर्म मतलब उसके जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं वो क्या है, इंक्रीज या डिक्रीज करते हैं, जिससे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी या जो हमारा विलेय है वो उसके जो पार्टिकल होते हैं उनकी वजह से जो प्रॉपर्टीज जनरेट होती है उन्हीं को हम लोग कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कहते हैं। और हम सभी को पता है कि अगर हम लोग किसी भी विलायक के अंदर या किसी भी सॉल्वेंट के अंदर, प्योर सॉल्वेंट के अंदर सॉल्यूट को डिसॉल्व करेंगे तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स में चेंज आएगा, और नंबर ऑफ पार्टिकल में चेंज होने का मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ेंगे, मतलब एंट्रोपी क्या होगी, इंक्रीज करेगी, और उस एंट्रोपी के इंक्रीज की वजह से ही हम लोग बोलते हैं कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज का डेवलपमेंट पॉसिबल होता है। मतलब किसी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का जो आधारभूत कारक है, जो मेन रीजन है, वो रीजन है वहां पर एंट्रोपी का इंक्रीज करना, मतलब ऑप्शन फर्स्ट हमारा करेक्ट है। अगला है the freezing point of hydrogen fluoride solution is larger than of equimolar hydrogen chloride solution. Hydrogen fluoride का हिमांक सममोलल हाइड्रोजन क्लोराइड विलयन के सापेक्ष अधिक होता है। सही बात है, क्यों? क्योंकि एचएफ के अंदर सबने पढ़ा है कि एचएफ के अंदर सबसे स्ट्रांग हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, मतलब मॉलिक्यूलर एसोसिएशन क्या है, ज्यादा, मतलब एचएफ के लिए वांट हॉफ फैक्टर की वैल्यू कम आएगी। एचएफ के लिए अगर वांट हॉफ फैक्टर की वैल्यू कम है तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट क्या है बेटा, कम है, मतलब फ्रीजिंग पॉइंट का कम होना कम हो गया, मतलब फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया, बढ़ गया, मतलब एचएफ का फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा और एचसीएल का फ्रीजिंग पॉइंट कम। लास्ट क्वेश्चन हमारे पास थर्ड ऑप्शन दे रखा है, 1 M glucose solution and 0.5 M NaCl solution are isotonic at the given temperature. दिए गए ताप पर 1 मोल ग्लूकोज विलयन और 0.5 एम NaCl solution जो है वो आइसोटोनिक है। देखते हैं, हम लोग पढ़ते हैं आइसोटोनिक का मतलब, आइसोटोनिक वर्ड अपने आप में पता है, समपरासरी कहा जाता है, मतलब जिनका परासरण दाब क्या है, समान। और यहां पर अगर हम लोग बात करें तो पाई बराबर आईसीआरटी, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। अगर हम लोग ग्लूकोज सॉल्यूशन को देखेंगे, ग्लूकोज सॉल्यूशन में तो अपन कह सकते हैं कि ग्लूकोज सॉल्यूशन के लिए आई बराबर 1 आएगा, मतलब इसका अगर हम लोग आई पाई लिखेंगे तो पाई बराबर आ जाएगा क्या भाई, सी आर टी, और सी की जगह अगर हम लोग 1 एम लिख देते हैं तो ये आ जाएगा 1 इंटू क्या बेटा, आर टी। ओके, अगर हम लोग NaCl solution के बारे में बात करें तो NaCl हमारा डिसोसिएट होगा Na positive plus Cl negative के फॉर्म में बेटा, मतलब यहां पर I बराबर 1 प्लस अल्फा आएगा, क्योंकि NaCl एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, मतलब हम लोग कह सकते हैं कि इसके लिए I बराबर कितना आ जाएगा 2, क्योंकि अल्फा बराबर क्या आएगा बेटा 1। It means अगर इसके लिए पाई की इक्वेशन लिखें तो पाई बराबर क्या आ गया 2 इंटू जीरो पॉइंट फाइव, जो कंसंट्रेशन दे रखी थी यहां पर 0.5 इंटू क्या बेटा आरटी, मतलब यहां का अगर ऑस्मोटिक प्रेशर निकालोगे तो क्या आएगा 1 इंटू आरटी। ग्लूकोज के लिए भी 1 इंटू आरटी है और NaCl के लिए भी 1 इंटू आरटी है, मतलब दोनों के दोनों क्या हैं, आइसोटोनिक हैं या समपरासरी हैं। मतलब पहला ऑप्शन भी सही है कि भाई कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज का डेवलपमेंट एंट्रोपी के इंक्रीज होने की वजह से होता है, ये बात सही है। फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ एचएफ क्या होगा, ज्यादा होगा क्योंकि उसमें एसोसिएशन ज्यादा है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग स्ट्रांग होती है एज कंपेयर टू HCl, जिसकी वजह से उसका फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होगा। ग्लूकोज के लिए हम लोगों ने अभी निकाला कि इसका पाई सी आर टी अगर हम लोग निकालते हैं तो आता है 1 इंटू आर टी, और NaCl के केस में आई बराबर क्योंकि 2 है तो इसका भी क्या आता है 1 इंटू आर टी, मतलब ये भी क्या है आइसोटोनिक है, मतलब all options are correct. So the answer क्या आ जाएगा हमारा भाई फोर्थ।
ये हमारे पास दे रखा है NaCl shows Schottky defect, AgCl shows Frenkel defect, their electrical conductivity is due to. NaCl में शॉटकी दोष होता है जबकि AgCl में फ्रेंकल दोष प्रदर्शित होता है। इनकी चालकता का प्रमुख कारण क्या है? दोनों के दोनों, एक सिंपल सी बात अगर करें तो दोनों के दोनों हमारे आयनिक सॉलिड की तरह हैं। यहां पर Ag positive और Cl negative है, यहां पर हमारे पास Na positive और यहां पर Na positive और यहां पर Na positive plus क्या है भाई, Cl negative है, मतलब दोनों के दोनों आयनिक सॉलिड हैं। और शॉटकी डिफेक्ट में किसी भी तरह की ट्रैपिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं होता। सिंपली शॉटकी डिफेक्ट में बोलते हैं कि भाई आयन जो अपोजिट चार्ज आयन है, एक कटायन और एक एनायन, वो लैटिस को छोड़ करके बाहर चले गए। दूसरा हम लोग बोल देते हैं फ्रेंकल डिफेक्ट में कि भाई जो हमारा जनरली कटायन होता है, जनरली जो आयन है वो अपनी मेन साइड को छोड़ करके इंटरस्टिशियल साइड या वाइड पर आ गया। तो यहां पर अगर कंडक्टिविटी पॉसिबल है तो सिंपल सी बात है वो केवल है आयन के माध्यम से पॉसिबल है, आयन के फ्लो की वजह से पॉसिबल है, मतलब the motion of ion not their motion of electron, because free electron यहां पर प्रेजेंट ही नहीं है, जिसकी वजह से यहां पर कंडक्टिविटी केवल और केवल पॉसिबल होगी आयनों की गति के कारण एवं इलेक्ट्रॉन की अगतिशीलता के कारण। क्लियर है? अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the super conductor are derived from the compounds of. Super conductor या अतिचालक किसको व्युत्पन्न किया जा सकता है? सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अतिचालक क्या है। सुपर कंडक्टर वो माना गया है जिसके अंदर रेजिस्टेंस जीरो, और ये बोलते हैं कि ऐसे ऐसे सब्सटेंस का पॉसिबिलिटी जो होती है वो एब्सोल्यूट जीरो केल्विन टेम्परेचर के आसपास होती है, मतलब जिनके अंदर रेजिस्टेंस क्या है भाई, जीरो हो सके। और ऐसे कंपाउंड केवल और केवल हमारे पी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, मतलब पी ब्लॉक एलिमेंट्स के अगर कंपाउंड हैं तो they will be behave like a super conductor, उनके अंदर सुपर कंडक्टिविटी पॉसिबल होती है, जैसे कि हम लोग उनके अंदर सेमी कंडक्टर बनाते हैं डोपिंग इफेक्ट के थ्रू। तो इसका आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider a one body centred cube unit cell, edge length is now atom the centre of body, we reviewed to lie the corner of atom, find out the common volume of the 1 and 2 cube. A लंबाई, स्मॉल ए लंबाई के का केंद्रीय एकल कोष्ठिका के घन वन के माने, वन को माने। अब इसके काय केंद्रीय परिमाण को दूसरे घन के केंद्र की उपस्थिति माना जाए तो दोनों के बीच का संयुक्त आयतन, मतलब दोनों के बीच का कॉमन आयतन क्या है वो देखना है। तो इसके लिए अपन क्या करते हैं, एक हम लोग क्यूब ले लेते हैं, पहले तो एक क्यूब ले लिया, एक क्यूब मैंने ये ले लिया और यहां पर इसके बॉडी के सेंटर के एटम को देख लिया, ये बॉडी के सेंटर का एटम है। अब एक दूसरा साइन ले लेते हैं, इसको अगर मैं कॉर्नर मान लूं, इसको कॉर्नर मान लिया तो मेरे को कुछ ये दिखाई देगा। ये मेरा एक दूसरा क्यूब बनने के लिए कह रहा है कि अगर इसको कॉर्नर मान करके दूसरा क्यूब बनाया जाए तो हम मेरे को इसका कॉमन वॉल्यूम देखना है। इन शॉर्ट कॉमन वॉल्यूम क्या है? ये वाला पार्ट है ना, ये जो अंदर की तरफ आ रहा है, ये वाला, ये जो पार्ट आया ये अंदर की तरफ, ये कॉमन वॉल्यूम होगा ना, क्योंकि यही तो आधा आधा आ जाएगा। ये पूरा का पूरा क्या होगा भाई, कॉमन वॉल्यूम होगा ना। अगर हम लोग देखें इस वाले पार्ट को अगर ले लें, ये मेरा कॉमन वॉल्यूम वाला पार्ट आ जाएगा, यही तो आएगा। और ये जो डिस्टेंस होगी यहां से यहां तक, ये बेटा क्या है, ए बाई टू है, ये क्या है, ए बाई टू है ना, ठीक है। इसको इस तरह से देख लेंगे बेटा, ये कॉमन वॉल्यूम आ जाएगा। ये ये पूरा का पूरा बाहर वाला क्यूब था हमारा, ये, ये जो बना हमने दूसरे क्यूब को, इसको कॉर्नर मानते हुए हमने लिया हुआ है। तो ये हमारे पास कितनी आ गई, एज लेंथ कितनी आ गई भाई, ए बाई टू। और क्यूब के लिए अगर हमें वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम बराबर क्या होता है भाई, ए क्यूब। और इसकी एज लेंथ कितनी है भाई, A by two cube, A by two का क्यूब। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या भाई, ये आ जाएगा हमारे पास <clears throat> ए क्यूब बाई कितना बेटा, एट। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, फोर्थ। अच्छा क्वेश्चन है, इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा सोचना था इसके लिए, मेरे ख्याल से काफी बच्चों ने करने की कोशिश की होगी, I hope so सभी लोगों ने कर लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, अगला है a given alloy of copper AgAu, C atom as the constituent of the CCP, मतलब जो हमारे पास कॉपर एटम है उसने सीसीपी बनाया है। फॉर्मूला हमें देखना है, इसका फॉर्मूला हाइपोथेटिकल हमारे पास दे रखा है क्या भाई, C four A G A U. What are the atoms probable location of Ag positive and Au positive? कौन सी पोजीशन सबसे प्रोबेबल पोजीशन होगी Ag positive और Au positive के लिए? पहली चीज तो कंफर्म हो गई कि कॉपर जो है वो सीसीपी बना रहा है, मतलब अगर हम लोग कॉपर के लिए एटम निकालें तो कॉपर के लिए एटम आ गए A one by eight into eight, सीसीपी का मतलब FCC unit cell, atoms present कहां पर होंगे, कॉर्नर पर, plus one upon two into six कहां पर भाई, सेंटर ऑफ फेस, और ये वैल्यूएशन हमारे पास आ गई वन प्लस थ्री बराबर फोर। ओके, तो सी फोर तो हमारा कंफर्म हो गया। अब ये कह रहा है AG at all tetrahedral void, कितने टेट्राहेड्रल वॉइड होते हैं भाई, आठ, मतलब एजी के नंबर कितने आ गए, एजी बराबर कितना आ गया आठ पहले वाले ऑप्शन के हिसाब से, और AU at all octahedral void, और टोटल ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने होते हैं चार, मतलब इसकी वैल्यूएशन कितनी आ गई फोर। तो पहले वाले के हिसाब से जो फॉर्मूला बना वो बना भाई हमारे पास क्या, <clears throat> कॉपर का फोर सही है, लेकिन साथ ही क्या बना भाई एजी का भी एट और एयू का क्या बना भाई फोर, मतलब ओवरऑल अगर हम लोग इसका फॉर्मूला निकालेंगे तो आ जाएगा C U A G two A U, जो कि हमारे गिवन फॉर्मूले से मैच नहीं करता, मतलब पहला ऑप्शन तो पॉसिबल नहीं है। अब अगला ऑप्शन है AG three by eight tetrahedral void पर है और AU one by four octahedral void पर है। अब हम लोग अगर एजी को निकालें तो एजी कितना आ गया भाई थ्री बाई एट, टोटल कितने थे आठ, ठीक है, तो ये कितना हो गया भाई थ्री बाई एट इंटू क्या भाई एट, वन एट से एट कैंसिल हो जाएगा, एजी कितने आ गए थ्री। अब हम लोग देखते हैं एयू, तो एयू कितना आ गया भाई हमारे पास, एयू आ गया वन अपॉन फोर इंटू कितने थे फोर थे, तो फोर से फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या आ जाएगा वन। मतलब सेकंड वाले ऑप्शन के हिसाब से कॉपर तो हमारा चार है, एजी तीन है और एयू एक है, मतलब सेकंड वाले के हिसाब से कॉपर फोर, एजी हमारे पास थ्री आ रहा है और एयू क्या आ रहा है बेटा वन, मतलब सेकंड वाले ऑप्शन के हिसाब से जो पोजीशंस हैं उससे हमारा गिवन मॉलिक्यूलर फार्मूला सेटिस्फाइड हो रहा है, मतलब आंसर हमारा कौन सा आ गया बेटा सेकंड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the stability of lyophobic colloid is due to of the which of the following. द्रव्य स्नेही कोलाइड के स्थायीकरण का निम्नलिखित में से कौन सा कारक होता है? तो हम लोग बोलते हैं कि भाई जो हमारे लायोफिलिक या द्रव्य स्नेही कोलाइड हैं उनमें सॉल्वेशन ज्यादा होता है डिस्पर्स मीडियम का, और डिस्पर्स मीडियम के सॉल्वेशन की वजह से, solvation by the disperse medium की वजह से जो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्स मीडियम है, मतलब परिक्षिप्त अवस्था और परिक्षेपण माध्यम है, दोनों के मध्य का आकर्षण क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है, और उस आकर्षण की वजह से वो क्या होते हैं, बहुत ज्यादा स्थायी होते हैं। मतलब ना, ना, जो हमारा ये क्वेश्चन है इसके हिसाब से जो स्टेबिलिटी का मेन कॉज है वो है solvation by the disperse medium की वजह से ही हमारे पास जो है वो जो <clears throat> लायोफिलिक सॉल्ट है वो क्या है भाई, स्टेबल स्टेबल सॉल्ट के फॉर्म में एक्ट करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है the comparable common colloid sol micelles है, मिसेल्स साधारण कोलाइड की तुलना में होते हैं। अगर हम लोग बात करें मिसेल्स साधारण कोलाइड की तुलना में, तो मिसेल्स का मतलब ही हो गया मॉलिक्यूल्स के एसोसिएशन से जुड़ना, मतलब मॉलिक्यूलर एसोसिएशन होना। तो साधारण कोलाइड में इतना मॉलिक्यूलर एसोसिएशन नहीं होता जितना कि मिसेल्स में मॉलिक्यूलर एसोसिएशन होता है। और हम सभी को पता है अगर मॉलिक्यूलर एसोसिएशन हो रहा है तो इसका मतलब जो कोलाइड्स हैं या जो नंबर ऑफ पार्टिकल हैं, मतलब वांट ऑफ फैक्टर है, वो क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। और वांट ऑफ फैक्टर डिक्रीज करने का मतलब हमारे पास सीधा सीधा हो गया कि जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं वो क्या होंगी भाई, कम हो जाएगी। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि इसका आंसर क्या आ गया भाई, सेकंड। अगला सेक्शन डी हमारे पास है जो कि इंटीजर फॉर्मूले के लिए इंटीजर का क्वेश्चन है। यहां पर हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, क्वेश्चन है at 10 degree centigrade the osmotic pressure of urea is 50 mm when the solution is diluted and the temperature is raised to 25 degree centigrade, when the osmotic pressure, then osmotic pressure is found to be 105 mm, determine the extent of dilution. 10 degree centigrade पर यूरिया के विलयन का परासरण दाब 50 mm है। इस विलयन को तनु करने पर तथा ताप को 25 डिग्री सेंटीग्रेड करने पर जो परासरण दाब है वो एक दशमलव, one zero five point three M M H G हो जाता है। तनुता की गणना करनी है कि कितना डाइल्यूट हमने किया है। ठीक है, हमारे पास सबसे पहले तो यूरिया है और यूरिया को हम लोग सब लोग नॉन इलेक्ट्रोलाइट मानते हैं, मतलब I factor की वैल्यू क्या हो गई, 1। ठीक है, मान लो पहली वाली कंडीशन अगर हम लोग देखें तो पहली वाली कंडीशन में पाई बराबर हमारे पास दे रखा है 500 mm, 500 mm है, और इस समय जो डाइल्यूशन है मतलब कि कंसंट्रेशन है वो हम लोगों ने मान लिया एन अपॉन क्या है भाई वी, और इसको हमने मान लिया we one. और इस समय जो टेम्परेचर था वो टेम्परेचर हमारे पास कितना था, 10 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब टी बराबर हमारे पास है 273 प्लस 10 डिग्री सेंटीग्रेड मतलब 283। क्लियर है। अब कह रहा है कि अगर हम लोग टेम्परेचर को बढ़ा दें, मतलब ये T2, इसको अपन T1 ले लेते हैं तो ये T2 हो गया। T2 कितना हो गया 25, मतलब 298 केल्विन, 298 केल्विन टेम्परेचर हो गया। और इस समय जो पाई बन जाता है, मतलब इसको पाई वन माने और इसको क्या मान लें भाई, पाई टू। तो पाई टू की वैल्यू हमारे पास कितनी दे रखी है बेटा, 105 पॉइंट क्या भाई, 3 M M H G. Clear. और इस समय हम लोग कंसंट्रेशन ले लेते हैं तो C बराबर आ गया हमारे पास N, क्योंकि नंबर ऑफ मोल चेंज नहीं किए हैं, केवल वॉल्यूम को चेंज किया है, तो N अपॉन हमने क्या ले लिया भाई, V2। Equation रख दी pi one upon pi two बराबर हमारे पास आ गया pi one upon pi two बराबर N upon we one और एन अपॉन क्या बेटा V two into R upon R. पहले वाले के लिए टी वन कितना था, टी वन है 283 और टी टू हमारे पास है 293। आर से आर कैंसिल, एन से एन कैंसिल और pi one upon pi two के टर्म्स में वैल्यूएशन आ गई हमारे पास। तो इसको लिख सकते हैं हम लोग pi one into two ninety eight upon pi two into two eighty three is equal to V two by V one. यहां पर पाई की वैल्यू पुट कर दो, पाई वन की वैल्यू पुट करो 500 और पाई टू की वैल्यूएशन पुट कर दो क्या भाई one, one zero five point three. तो ये हो गया 500 into two ninety eight upon one zero five point three into क्या बेटा टू एट्टी, टू एट्टी थ्री और यहां से आ जाएगा we one upon क्या भाई, या sorry V two by V one, V two by क्या आ जाएगा भाई we one, ये we two by क्या आ जाएगा भाई V two by V one, V two by V one इस को कैलकुलेट करोगे तो हमारे पास आएगा V two by V one बराबर लगभग फाइव पॉइंट समथिंग के आसपास, फाइव के आसपास आएगा। तो आ जाएगा we to बराबर क्या भाई फाइव we one, मतलब हमने वॉल्यूम को फाइव टाइम्स क्या कर दिया है, बढ़ा दिया है, मतलब तनुता में वृद्धि जो है वो कितनी है, पांच गुनी हो गई है। तो हमारा आंसर आ जाएगा क्या बेटा फाइव। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है let MgTiO3, let MgTiO3 exist in perovskites structure, मतलब प्रीवोस्टिक स्ट्रक्चर में है। अब प्रीवोस्टिक स्ट्रक्चर समझने की जरूरत है, बाकी तो कुछ दिक्कत नहीं है। प्रीवोस्टिक स्ट्रक्चर में हमारे पास यहां पर अगर देखें तो ये फॉर्मूला अपने आप में कुछ चीजें मेंशन कर रहा है। यहां पर क्या है, एक है M2 positive जिसे कि हम लोगों ने बोला है Mg2 positive, दूसरा Ti है, Ti है हमारे पास क्या भाई, Ti होता है थ्री पॉजिटिव, मतलब हो गया M डैश थ्री पॉजिटिव, ये M डैश है हमारा, मतलब एक ट्राइवेलेंट कटायन है और एक हमारे पास है डाइवेलेंट कटायन, और साथ में एनायन है, एनायन क्या है भाई, डाइवेलेंट एनायन। तो इसकी पोजीशन बड़ी याद करने की जरूरत है। हर समय डाइवेलेंट कटायन जो होता है वो होता है एट कॉर्नर, मतलब कोनों पर, एट कॉर्नर, कहां पर भाई, एट कॉर्नर। जो टीआई पॉजिटिव होता है ये होता है सेंटर ऑफ बॉडी, कहां पर भाई, काय के केंद्र पर, सेंटर ऑफ बॉडी। ये प्रोस्टिक स्ट्रक्चर का सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है और इसी पर क्वेश्चन पूरा का पूरा बेस्ड है। ऑक्साइड आयन जो होता है वो प्रेजेंट होता है हमारे पास, जो ऑक्साइड आयन है वो है सेंटर ऑफ फेस पर, कहां पर, सेंटर ऑफ फेस।
मतलब अगर हम लोग देखने की कोशिश करें तो हम लोग एक क्यूब को इमेजिन कर सकते हैं और इस क्यूब के अंदर अगर प्रोवास्टिक स्ट्रक्चर को देखना है तो बोल सकते हैं कॉर्नर पर क्या है, सभी कॉर्नर पर क्या होगा, Mg2 positive. सभी कॉर्नर पर क्या है, Mg2 positive. सभी कॉर्नर पर क्या प्रेजेंट है बेटा, Mg2 positive. और जो हमारे पास बॉडी के सेंटर पर है, बॉडी के सेंटर पर हमारे पास है ट्राइवेलेंट कटायन, मतलब Ti3 positive. और जो हमारा सेंटर ऑफ फेस है, सभी सेंटर ऑफ फेस पर, ये सेंटर ऑफ फेस हमारे हैं, सभी सेंटर ऑफ फेस पर हमारा प्रेजेंट है ऑक्साइड आयन, मतलब डाइवेलेंट एनायन। ये इंपॉर्टेंट पोजीशन है प्रोवास्टिक स्ट्रक्चर की, JEE के लिए अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। ये प्रेजेंट होता है divalent cation at the corner, सभी कॉर्नर पर। जो हमारे पास डाइवेलेंट एनायन होता है वो होता है सभी सेंटर ऑफ फेस पर, और ट्राइवेलेंट कटायन जो होता है वो प्रेजेंट होता है at the centre of body. ये तो प्रोवास्टिक स्ट्रक्चर हो गया। अब आगे क्वेश्चन को देखते हैं। अब बोला है all the atoms along face diagonal are remove. विकर्ण से पर, विकर्ण पर मतलब कि जो हमारे पास फलक विकर्ण है, फलक विकर्ण से सभी को, सभी को हटा दिया जाए। फलक विकर्ण अगर देखें तो ये है, मतलब जब फलक विकर्ण हटा तो एक हमारा Mg2 positive corner से गया, एक इस कॉर्नर से गया और एक ऑक्साइड हमारा पूरा का पूरा चला गया। ठीक है, सबसे पहले हम लोग इसका निकाल लेते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हटाने के बाद। अब देखो भाई, Ti को बात करें तो Ti3 positive centre of body है, तो ये तो वन इंटू वन ही होगा, मतलब इसकी संख्या कितनी हो गई, वन। अब अगर हम लोग बात करें ऑक्साइड, तो ऑक्साइड सभी सेंटर के फेस पर था, लेकिन एक सेंटर से हट गया। इसका मतलब हम लोग लिख सकते हैं O minus two बराबर सेंटर ऑफ फेस के लिए कंट्रीब्यूशन वन बाई टू होता है, टोटल फेस पर कितना है पांच, तो ये हो गया फाइव बाई टू। उसके बाद है कॉर्नर, कॉर्नर वाले दो Mg हट गए हैं, मतलब Mg2 positive के लिए अगर बात करेंगे तो Mg2 positive के लिए अब फॉर्मूला क्या हो जाएगा, फॉर्मूला आ जाएगा हमारे पास कॉर्नर वाले का कंट्रीब्यूशन वन बाई एट। अब टोटल कॉर्नर हमारे पास कितने बचे, छह, तो ये हो गया हमारे पास क्या भाई सिक्स बाई एट, या इसी को अपन क्या लिख सकते हैं बेटा, इसको लिख सकते हैं थ्री बाई फोर। क्लियर? मतलब जो स्ट्रक्चर का फॉर्मूला हमें मिलेगा वो क्या मिलेगा भाई, Mg, Mg का कितना भाई थ्री बाई फोर, और Ti का कितना भाई, Ti का तो वन, और O का कितना आ गया, O का हमारे पास आ गया फाइव बाई टू। ये हमारे पास ओवरऑल फॉर्मूला आ गया यूनिट सेल का। ठीक है, यूनिट सेल के इस फॉर्मूले से हम लोग सबसे पहले इसका मास निकालते हैं, जिसे बोलते हैं formula mass. Formula mass, formula mass, formula mass अगर हमें निकालना है तो फॉर्मूला मास निकालने के लिए देखें अगर तो Mg का हमारे पास मास होता है, सभी को पता है Mg के मास के केस में आ जाएंगे तो 24 होता है। ठीक है, AMU के टर्म्स में ले लेते हैं तो 24 इंटू फाइव बाई कितना बेटा, sorry three by four plus Ti का 48 होता है, टिटेनियम 48 और ऑक्सीजन का 16 होता है इंटू फाइव बाई टू, और इसको टोटल अगर आप काउंट करोगे तो हमारे पास आ जाएगा 106 एएमयू। सभी को एएमयू का कन्वर्जन आता होगा आई थिंक सो, ठीक है। अब देखते हैं, ठीक है। नाउ अब हमारे पास फॉर्मूला आ गया, फॉर्मूला जो हमारे पास बन के आया वो आया Mg, Mg का हमारे पास कॉर्नर से रिमूव किया था तो ये आ गया था Mg three by four, और Ti हमारे पास आ गया था 1, ऑक्सीजन हमारे पास आ गया था फाइव बाई टू, और यहां से जो फॉर्मूला मास आया था वो आया था twenty four into three by four, इसका 48, ऑक्सीजन का sixteen into five by two, और टोटल कैलकुलेशन करोगे तो आ जाएगा 106 एएमयू, ठीक है। अब ये तो हमें मास मिल गया, ये क्या है भाई, मास है, ये क्या है, mass, mass of unit cell AMU के टर्म्स में। अब क्या कह रहा है, डेंसिटी को कैलकुलेट करना है। अगर Mg2 positive जो दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में है, चिपके हुए हैं, मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि इस क्यूब के अंदर जो कॉर्नर पर Mg2 positive थे वो आपस में कनेक्टेड है, मतलब ये Mg2 positive है और ये Mg2 positive है, दोनों कनेक्टेड है, मतलब ये जो एज लेंथ आ रही है A, वो Mg2 positive दोनों कॉर्नर के रेडियस के क्या है बराबर, मतलब अपन बोल सकते हैं कि A बराबर हम लोग लिख सकते हैं 2 रेडियस ऑफ Mg2 positive, और यहां से अगर देखें तो हमारे पास रेडियस है 0.7, तो इसको लिख सकते हैं 2 इंटू जीरो पॉइंट सेवन एंगस्ट्रॉम, मतलब ये हो गया 1.4 एंगस्ट्रॉम, और इसी को लिख सकते हैं 1.4 point four into ten power minus eight centimetre. Clear है? अब हमारे पास एज लेंथ मिल गया, मास मिल गया, डेंसिटी का फॉर्मूला सभी को पता है, डेंसिटी इज इक्वल टू होता है mass in gram upon volume, हम लोगों ने सेंटीमीटर क्यूब में ले लिया, मतलब आ गया ए क्यूब। अब ये एमयू मास आया था, एमयू मास को अगर ग्राम मास में कन्वर्ट करना है तो 1.67 point six seven into ten power minus twenty four multiplication करते हैं, मतलब यहां पर मास लिख सकते हैं 106 into one point six seven into ten power minus twenty four upon, नीचे आ जाए तो 1.4 का होल क्यूब into ten power minus eight का होल क्यूब, ये आ जाएगा 24, ऊपर जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा और ये वन बाई फोर आएगा। और टोटल आंसर जब निकालोगे तो ये टोटल कैलकुलेशन हमारे पास 65 आएगी, मतलब जो डेंसिटी आएगी वो आएगी 65 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। I think समझ में आ गया होगा, यही इसका आंसर आएगा। मेन इंपॉर्टेंट इसमें था कि what is the structure, इस स्ट्रक्चर को कैसे इमेजिन करना है और किस तरह से इसके कैलकुलेशन को करना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं।